हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको आलू शिमला मिर्च की ऐसी टेस्टी चटपटी सब्जी बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप सब्जी बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बच्चों के स्कूल टिफिन या लंच बॉक्स के लिए आप इसको दे सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने चार आलू और चार शिमला मिर्च ली है। आलू और शिमला मिर्च को आपने अच्छी तरह से पहले धो लेना है। धोने के बाद आपने इनकी कटिंग करनी है। तो वन बाई टू कीजिए शिमला मिर्च को, देखिए इस तरह से, और इसके अंदर जो बीज होते हैं बीज को आपने निकाल देना है। इसके बाद आपने इसके छोटे छोटे पीसेस कर देने हैं। तो के देखिए एक के तीन पीसेस मैंने किए यहाँ पे, और इसके बाद इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। तो सारी शिमला मिर्च आपने इसी तरह से काट लेनी है और जो आलू हैं अच्छी तरह से छील लीजिए। छीलने के बाद आपने आलू को पानी में डाल देना है ताकि इनका जो कलर है बाहर से डार्क ना हो जाए। और इसके बाद आपने आलू को भी क्यूब्स में काट लेना है। तो ये देखिए एक आलू के आपने चार पीसेस करने हैं और उसके बाद आप पीस से वन बाई टू कर दीजिए। देखिए एक आलू के मैंने यहाँ पे आठ पीसेस कर लिए हैं। सारे आलू आपने इसी तरह से काट लेने हैं और इनको पानी में छोड़ दीजिए। मसाला बनाने के लिए सिर्फ आपको एक प्याज और दो टमाटर चाहिए होंगे। जो प्याज है इसको आपने फाइन चॉप कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आपने प्याज में कट लगाने हैं, दूसरी साइड भी कट लगाइए। प्याज को आपने वन बाई टू करना है और वन बाई टू करके इस तरह से पकड़ के आप इसको बारीक चॉप कर सकते हैं, या फिर आप प्याज को स्लाइस काट के भी यूज़ कर सकते हैं, लंबा लंबा भी काट सकते हैं। तो देखिए प्याज को मैंने फाइन चॉप कर लिया है। जो टमाटर हैं, टमाटर को आपने क्यूब्स में काटना है। तो टमाटर को आपने वन बाई टू करना है और बीच से कट लगाइए। एक के आठ पीसेस आपने टमाटरों के कर लेने हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, दो बड़े चम्मच इसमें सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों के तेल को आपने अच्छी तरह से धुआं निकलने तक गर्म कर लेना है ताकि इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर खत्म हो जाए। उसके बाद ऑयल को थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए। एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड करना है और एक बड़ा चम्मच आपने इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है। थोड़ी सी आपने इसमें हींग ऐड करनी है और थोड़ी सी आप इसमें अजवाइन ऐड कीजिए। ये शिमला मिर्च की सब्जी के बार गैस्ट्रिक हो जाती है ना, इसको खा के अजवाइन डाल के बनाएंगे तो आपको गैस्ट्रिक नहीं करेगी। और गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है। लहसुन को थोड़ी देर आपने यहाँ पे पका लेना है। इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई करनी है। एक से डेढ़ मिनट तक आपने प्याज को हाई फ्लेम में पकाना है ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए। तो प्याज यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है, इसमें जो मॉइस्चर है वो भी कम हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा अदरक और हरी मिर्च ऐड करनी है। बच्चों के लिए बना रहे हैं, मिर्च का यूज़ आप यहाँ पे कम कर सकते हैं। गैस की फ्लेम आपने कम कर देनी है और अदरक और हरी मिर्च को भी आपने प्याज के साथ यहाँ थोड़ी देर पका लेना है। इसके बाद आपने इसमें नमक ऐड करना है। तो आधा चम्मच देखिए मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। थोड़ा सा आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए ताकि हमारी सब्जी में एक अच्छा कलर आए। और हल्दी और नमक को भी अच्छी तरह से प्याज के साथ मिक्स कर लीजिए। तो आपने प्याज को डेढ़ से दो मिनट तक ही पकाना है। प्याज थोड़ा कच्चा रहेगा ना, इसके बाद आपने इसमें आलू भी ऐड कर देना है। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है प्याज को। आलू को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब मैंने प्याज को ज़्यादा क्यों नहीं पकाया, जब तक आलू पकेंगे तब तक आपका प्याज अच्छी तरह से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। गैस की फ्लेम एकदम लो कर दीजिए, ऊपर से कवर कर दीजिए। पाँच से सात मिनट तक आप आलूओं को ना बिल्कुल लो फ्लेम में पकने दीजिए। तेज नहीं रखनी है गैस, तेज गैस रखेंगे तो क्या होगा, प्याज ना जल जाएगा, आलू अच्छे से पकेंगे नहीं। मसाला तैयार कर लेते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर लीजिए, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है, इससे अच्छा कलर आएगा। एक छोटा चम्मच आपने धनिया पाउडर ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कीजिए, कच्चा जीरा पाउडर का यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करनी है और एक छोटा चम्मच आप इसमें ड्राई मैंगो पाउडर ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा तीखा करने के लिए यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है और ये मैंने आपको पहले बता ही दिया था कि बच्चों के लिए बना रहे हैं, मिर्ची आप कम डाल सकते हैं सब्जी में। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और यहाँ पे आलू को पकते हुए लगभग सात मिनट हो चुके हैं और देखिए प्याज का कलर भी लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद अच्छी तरह से प्याज के साथ आलूओं को मिक्स कर लेना है ताकि प्याज जो नीचे से जले ना। और इसके बाद आपने इसमें शिमला मिर्च ऐड कर देनी है। तो ये सबसे आसान तरीका है सब्जी बनाने का। आप आलू बीन्स बना लीजिए, आलू शिमला मिर्च बना लीजिए, आलू गोभी बना लीजिए। इस तरह से कच्चे प्याज के साथ आप आलू पकाते हैं ना, आलू भी जल्दी पक जाते हैं, फ्राई वाला सब्जी में टेस्ट भी आ जाता है और हमारा टाइम भी बचता है। तो शिमला मिर्च को भी आलूओं के साथ अच्छी तरह से मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। थोड़ी देर के लिए मैंने गैस की फ्लेम तेज की थी। इसके बाद आपने इसमें क्यूब्स में कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं। अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते हैं तो इनको स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे ड्राई मैंगो पाउडर का यूज़ कर रहे हैं खट्टा करने के लिए सब्जी को। और इसके बाद सारे के सारे देखिए मसाले भी ऐड कर दिए मैंने सब्जी में। और थोड़ा सा आपने इसमें नमक ऐड करना है। थोड़ा नमक मैंने सब्जी में पहले भी डाल दिया था। अच्छी तरह से मसालों को भी आलू और शिमला मिर्च के साथ मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, ज़्यादा तेज़ गैस में आपने मसालों को नहीं पकाना है, नहीं तो मसाले जो हैं जलना शुरू हो जाते हैं। तो देखिए मसाले अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स हो चुके हैं। सब्जी को आपने ऊपर से कवर कर देना है और गैस की फ्लेम आपने एकदम लो कर देनी है। एकदम लो फ्लेम में कम से कम दो से तीन तक सब्जी को आप पकने दीजिए, ताकि जो हमने इसमें मसाले ऐड किए ना वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाए यहाँ पे और सब्जी के अंदर तक अच्छा मसालों का टेस्ट भी आ जाए। तो इसके बाद आपने इसको ना क्या करना है, थोड़ा सा गैप बनाइए बीच में, क्योंकि अभी आलू और शिमला मिर्च थोड़े से कच्चे हैं यहाँ पे। थोड़ा सा आपने ना सेंटर में पानी ऐड करना है। फिर से ऊपर से कवर कर दीजिए और सब्जी को आपने तब तक पकाना है जब तक अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। पानी क्यों डाला, थोड़ी सी स्टीम बनेगी, आलू अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे और शिमला मिर्च भी गल जाएगी और हमारी सब्जी भी नहीं जलेगी। तो यहाँ पे मुझे सब्जी को पकाते हुए लगभग ना पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए शिमला मिर्च भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है और जो आलू हैं वो भी अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो इसके बाद लास्ट में आपने ना सब्जी के ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डालना है और थोड़ा सा गर्म मसाला स्प्रिंकल करना चाहें थोड़ा सा गर्म मसाला भी डाल सकते हैं। तो ये हमारी aloo shimla mirch ki sabji बन चुकी है। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।